हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अभी इस वीडियो में हम लोग polynomials class 10th NCERT based शुरू करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। हाँ, एक बात मैं बता दूं, इसमें जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बेसिकली NCERT का जो एग्जाम्पलर है उनके एक्सरसाइजेज को हम इस पर सॉल्व करते जाएंगे। ये जो लेक्चर्स आ रहे हैं polynomials के, इसमें हम NCERT exemplar के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। लेकिन आपको ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि Theory नहीं होगा, Theory भी साथ साथ मैं करवाते जाऊंगा, क्योंकि क्वेश्चंस के साथ जो Theory होती है वो ज़्यादा इफेक्टिव हुआ करती है। तो आप यूँ समझ जाएँ कि अभी के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं NCERT exemplar जो क्लास 10th है, polynomials का पहला एक्सरसाइज उसमें सॉल्व करेंगे और उसमें Theory भी जानेंगे। तो शुरू करते हैं। तो polynomials नाम से ही लग रहा है, पॉली का मतलब एक से ज़्यादा, ठीक है, एक से ज़्यादा टर्म्स हो, और जो टर्म्स होंगे उसमें जो वेरिएबल होगा उसके हर एक वेरिएबल में पावर होल नंबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? जैसे मैं बोलूँ x cube plus 3x square plus 4x plus 5, यहाँ पे देखें इस वेरिएबल में पावर 3 है, इस वेरिएबल में पावर 2 है, इस वेरिएबल में पावर 1 है, यहाँ पे कुछ भी नहीं तो पावर क्या है? 0 है। इसको हम पॉलिनोमियल बोलेंगे। इसमें कितने सारे टर्म्स हैं? 1 2 3 4, तो इसको बोलेंगे क्वाडनोमियल। इसका मैक्सिमम पावर कितना है? 3 है, तो इसको हम बोलेंगे क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो इस तरह से नाम आएंगे, ठीक है। और क्या क्या चीज़ें होंगी क्वेश्चंस के साथ साथ करेंगे। किसके साथ? क्वेश्चंस के साथ साथ। चलिए एक्सरसाइज 2.1 एग्जाम्पलर का, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है, if one of the zeros of quadratic polynomial, if one of the zeros of the quadratic polynomial, quadratic polynomial किसको कहते हैं? ऐसा पॉलिनोमियल जिसका मैक्सिमम पावर क्या हो? 2, मतलब मैक्सिमम पावर वेरिएबल में k minus 1 into x square plus k x plus 1 is minus 3, then the value of k is option A 4 over 3, option B minus 4 over 3, option C 2 over 3, option D minus 2 over 3। अब इस क्वेश्चन में जितनी सारी नई चीज़ें आएंगी वो सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस करी जाएंगी, ठीक है। नई चीज़ क्या है आप देख रहे हैं, ज़ीरो। ज़ीरो का मतलब ये है कि पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल है उसका वैल्यू तो बदलेगा, उसके वैल्यू में हम क्या क्या पुट कर सकते हैं। अगर हम -3 पुट करें तो ज़ीरो आ जाएगा, क्योंकि बोले if one of the zero, zeros का मतलब है कि वैल्यू ज़ीरो आ जाएगा। किसका? इस पॉलिनोमियल में x का वैल्यू अगर पुट करें तो इस पॉलिनोमियल को हम px मान लेते हैं। Px is equal to, क्योंकि x पे डिपेंड कर रहा है, k minus 1 x square plus k x plus 1। याद रहे ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, मतलब एक्स स्क्वायर के साथ जो कोएफिशिएंट है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो k का वैल्यू 1 नहीं होगा, 1 वैसे ऑप्शन में नहीं है। चलिए देखते हैं, बोला है कि -3 अगर पुट करें तो ये जीरो आ जाएगा, that is -3 किसका वैल्यू, x का। तो k minus 1 minus 3 का whole square plus k into -3 plus 1 is equal to 0। -3 का square 9, k minus 1 into 9 minus 3k plus 1 equal to 0, that is 9k minus 9 minus 3k plus 1 is equal to 0। 6k 1 minus 9 minus 8 equal to 0, तो 6k is equal to 8, that is k is equal to 2 3 ज़ा 4, 6 2 4 ज़ा 8, 4 divided by 3। The option is that is A is correct. I think समझ आया होगा। जीरो का मतलब ये है कि पॉलिनोमियल में जो वेरिएबल इस्तेमाल हुआ उस वेरिएबल में वो जो वैल्यू पुट करेंगे वो उसको जीरो कर देगा, ठीक है। उतार लें, चलिए उतार लिए होंगे। थोड़ा सा और हम लोग ऊपर लिख सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। दूसरा क्वेश्चन है, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना है, ठीक है। Second number, a quadratic polynomial whose zeros are -3 and 4 is, option A क्या होगा, x square minus x plus 12, option B x square plus x plus 12, option C x square बटे 2 माइनस एक्स बटे 2 minus 6, option D 2x square plus 2x minus 24। तो इसको समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या कहा है कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना है। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कैसा होता है आप देखें, ये होता है कुछ ऐसा, a x square plus b x plus c बराबर 0 लिखने का मतलब वो इक्वेशन हो जाएगा, तो बस ऐसा होगा। और a का वैल्यू क्या नहीं होना चाहिए, ज़ीरो नहीं होना चाहिए, और a b c these are real numbers. तो ये आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो x के दो रिजल्ट्स आएंगे और वो दोनों हो सकता है कि बराबर आ जाए या डिफरेंट आए, लेकिन दो रिजल्ट्स आएंगे, ठीक है।
या दूसरा वे क्या है दो रिजल्ट पाने के लिए, x minus alpha into x minus beta बराबर 0। ठीक है, यहाँ से हमको दो रिजल्ट्स मिल जाएंगे। इसको अगर सॉल्व करें, आप खुद सोचें, x into x x square हो जाएगा, ये भी तो उसी फॉर्मेट में है ना। इसको अगर सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा बताइए, x into x minus beta minus alpha x minus beta बराबर 0। तो ये क्या होगा, x square minus beta x minus alpha x plus alpha beta बराबर 0, that is x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta बराबर 0। उसी फॉर्मेट में है। ठीक है, इसके साथ हम लोग एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई कर सकते हैं k, जहाँ पे k का वैल्यू क्या नहीं हो, 0 नहीं हो। तो देखिए एक्स स्क्वायर के साथ यहाँ क्या मल्टीप्लाइड है, a, यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ k multiplied है, यहाँ x के साथ क्या मल्टीप्लाइड है, b। ठीक है, और अगर मैं इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले ही लूँ, अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन मान लिया और जीरो इसलिए लिया क्योंकि जीरोज ही चाहिए, क्या चाहिए, जीरोज ही चाहिए। तो बात समझ आ रही है आपको, यहाँ पे k multiplied है, क्या मल्टीप्लाइड है, k, that is quad k हम यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर देंगे हर जगह, क्या मल्टीप्लाई कर देंगे, k। ये ज़्यादा इसके लिए आपको चिंता नहीं करनी है, k अगर मल्टीप्लाई करें इतना इंटू जीरो जीरो ही होगा, ठीक है, और k zero नहीं है। तो हम ये कह रहे हैं जब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनाना है तो हमको ये वाला जो थ्योरी है इस्तेमाल करना है। अल्फा का वैल्यू कितना पुट करना है, -3, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, +3, ठीक है, और बीटा का वैल्यू कितना पुट करना है, 4, तो x minus 4 हो जाएगा। तो ये आप समझ रहे होंगे शायद, ये भी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है और ये भी क्या है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। इसको फिर हम लोग कंपेयर करेंगे, फिर कुछ रिजल्ट लेके आएंगे जो क्वेश्चन के हिसाब से हम लोग करेंगे। तो एक बात तो समझ आ गई कि जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है इसको बनाना है, इसमें अल्फा बराबर क्या है बताइए, -3 और बीटा बराबर 4। हमको जो रिजल्ट लाना है वो क्या होगा, x minus alpha, that is x minus alpha into x minus beta, ठीक है। इसके साथ कुछ मल्टीप्लाइड है k, और k का वैल्यू क्या नहीं है, ज़ीरो नहीं है। तो इसको अगर सॉल्व करें तो k क्या हो जाएगा, k नहीं पता, x minus -3 x minus 4। तो इस तरह से कितने सारे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनेंगे, k के वैल्यू पे डिपेंड करेगा, और k के इन्फिनाइट वैल्यूज हो सकते हैं, इसीलिए इन्फिनाइट क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बन सकता है। दो मतलब अगर एक जीरो को लेके -3 और 4 को लेके हम लोग इन्फिनाइट क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे k multiplied है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, x plus 3 into x minus 4। बहुत सारे बच्चे directly x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta, ये भी हो सकता है, ठीक है, इसका k multiplied है, ये भी कर सकते हैं, वही आएगा फिर। तो क्या हो जाएगा बताइए, x square plus 3x minus 4x plus minus 12, ठीक है। अब इसको अगर सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर 3 में 4 गया, माइनस एक्स माइनस 12। अब यहाँ पे एक बात आती है कि एक्स स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट जो है वो पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, निगेटिव है, तो ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है, ये निगेटिव है, ठीक है।
कोई बात नहीं, ये पॉजिटिव है, निगेटिव है, निगेटिव है। अगर हम निगेटिव से मल्टीप्लाई करते हैं तो निगेटिव हो जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये पॉजिटिव हो जाएगा। तो आपको ये ऑप्शन देखना है कि ऑप्शन में खुद देखिए positive negative positive, positive negative positive, नहीं पॉजिटिव निगेटिव निगेटिव है। उसके बाद देखिए पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, ऐसा भी नहीं होगा, positive negative negative, positive negative negative, यही पॉसिबिलिटी है। और यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ क्या मल्टीप्लाइड है, हाफ, that is अगर हम के का वैल्यू हाफ ले लें तो ये हो जाएगा half x square minus x by 2 minus 12 by 2 कितना हो जाएगा 6 बराबर 0। हमने के का वैल्यू क्या पुट कर दिया, हाफ, क्या पुट कर दिया हाफ, तो सब हाफ से मल्टीप्लाई हो गया, 0 लिखने की ज़रूरत नहीं, आदत पड़ गई है, ठीक है। तो ये आपका एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया जो इसके साथ मैच कर रहा है। उसके बाद डी नंबर देखिए, positive positive negative, positive positive negative नहीं है, तो आप ऐसे भी फिल्टर कर सकते हैं किससे, उसके कोएफिशिएंट्स, that is जो तीनों टर्म्स हैं उसके पॉजिटिव और निगेटिव को आप देख के, ठीक है। यहाँ पे समझ आया कि ऑप्शन सी ही करेक्ट होगा। तो बहुत सारे बच्चे इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट यहाँ पे बात समझ नहीं आएगी। बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, यही वाला ये के छोड़ के जब करेंगे तो उसको लगेगा कौन सा होगा, ये समझना मुमकिन नहीं होगा। तो इस तरह से आपको करना है। I think समझ आया होगा, नहीं समझ आया होगा तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं कि सर बात समझ नहीं आ रही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये अगर आपको डिफिकल्ट लगा तो मैं एकदम आसानी से सॉल्व कर देता हूँ। आपका ये है x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta, और इसके साथ याद रहे कुछ मल्टीप्लाइड है के, तो क्या हो जाएगा x square minus alpha plus beta that is minus 3 plus 4x minus 3 into 4, ऐसे भी कर सकते हैं, के इंटू एक्स स्क्वायर 4 में देंगे 1 प्लस एक्स माइनस 12 बराबर 0। फिर हमने गलत किया क्या, सॉरी 4 में प्लस है कि तो माइनस एक्स होगा। तो अब के का वैल्यू हम लोग यहाँ पे अगर देखें यहाँ से तो पॉसिबल ही नहीं है, positive negative negative positive negative positive हो गया, वो हो ही नहीं सकता। उसके बाद पॉजिटिव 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 भी नहीं हो सकता, यही होगा, मैंने बोल दिया के का वैल्यू कुछ भी पुट कर सकते हैं, बट हम हाफ पुट करके देखेंगे और हाफ पुट कर देंगे ये कितना हो जाएगा half into x square minus x minus 12, फिर हमने इक्वल टू 0 दे दिया, ठीक है, गलती हो जाती है, minus x by 2 minus 12 by 2 कितना अच्छा है, ये ऑप्शन करेक्ट होगा। अब कैसे भी कर सकते हैं, I think समझ आया होगा, उतार लें। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 हो गया। तब भी परेशानी हो तो आपके पास, मैंने आपको बार बार कहा है कि आप बताएं ज़रूर कि सर समझ नहीं आया, नहीं आया तो मैं फिर और उसको कोशिश करूंगा समझाने की। चलिए question number 3, if the zeros of the quadratic polynomial, zero का मतलब मैंने बता दिया, if the zeros of the quadratic polynomial x square plus a plus 1 into x plus b are 2 and minus 3। देखिए यहाँ तक ये पॉलिनोमियल है, बराबर जीरो पुट करने से तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो जाएगा, तो उसका ख्याल रखें आप। And minus 3 then Option A -7 B -1, B a5 b -1, C a2 b -6, D a0 b -6। ठीक है, तो अगर हम इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को देखें तो क्या नज़र आ रहा है इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में? इसको हमने px मान लिया। कितना है px बताइए? X square plus a plus 1 into x plus b। अगर हम 2 पुट करें तो भी 0 होगा और -3 पुट करें तो 0 होगा, क्योंकि बोल दिया है 2 and -3 are the zeros। तो 2 square plus a plus 1 into 2 plus b equal to 0, that is 4 plus 2a plus 2 plus b equal to 0, that is 2a plus b is equal 4 2 6, उस पर जाएगा तो -6। एक इक्वेशन आ गया। दूसरा p of -3 0, that is -3 का square plus a plus 1 into -3 plus b equal to 0, 9 minus 3a minus 3 plus b equal to 0, minus 3a plus b, 9 में 3 गया 6, उस पर जाएगा तो क्या होगा -6। ये आपका इक्वेशन 2 हो गया। इक्वेशन 1 और 2 को अगर आप देखें तो क्या हो जाएगा बताइए? 1 और 2 को इसको हम यहाँ लेके आ गए, 2a plus b equal to -6, दोनों को क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं, तो b b cancel, -5a equal to 0, that is a का वैल्यू कितना आया, 0 आया। A जब 0 आएगा तो यहाँ पुट कर देते हैं 2 into 0 plus b equal to -6, तो b यहाँ से आएगा -6। ऑप्शन कौन सा करेक्ट है? डी, a 0 और b -6। उतार लें। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 हमारा कंप्लीट हो गया। फोर्थ क्या कह रहा है? The number of polynomials having zeros, the number of polynomials having zeros as -2 and 5 is option A 1, option B 2, option C 3, option D more than 3। हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि अगर आप लिखें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ही बनाया इसका, तो क्या होगा, x minus alpha into x minus beta, और यहाँ पे क्या मल्टीप्लाइड होगा, k x minus alpha, alpha कितना है -2, x minus beta, beta कितना है 5, that is k into x plus 2 into x minus 5। अब ये जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल इसको सिंप्लीफाई भी कर दे रहे हैं अगर ज़रूरत पड़े आपको तो, ठीक है। X square plus 2x minus 5x minus 10, x square minus 3x minus 10। अब के के वैल्यू पे डिपेंड करेगा कि ये क्या होगा। के का वैल्यू 1 पुट करेंगे तो एक पॉलिनोमियल आएगा, 2 पुट करेंगे दूसरा आएगा, 3 पुट करेंगे तीसरा आएगा, -1 पुट करेंगे चौथा आएगा। इस तरह से इन्फिनाइट polynomials मिल सकते हैं जब जीरोज कौन हो, -2 और 5। तो इससे क्या पता चला, ऑप्शन कौन सा सही होगा, डी सही होगा, जो पहले भी मैंने बता दिया था। उतार लें, चलिए उतार लिए होंगे। अब क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5 क्या कह रहा है, given that one of the zeros of the cubic polynomial, one of the zeros of the cubic polynomial क्या है ये, ax cube plus bx square plus cx plus d is 0. The product of other two, the product of other two zeros is option A minus c बटे A, option B C बटे A, option C 0, option D minus B बटे A। इस पे हम कंप्लीट Theory बता देते हैं आपको, क्वाड्रेटिक का भी और क्यूबिक का भी, ठीक है। अगर हम बात करें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की, क्यूपी मतलब यहाँ पे क्या है बताइए, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ये कैसा होता है, ये होता है a x square plus b x plus c, ठीक है। इक्वेशन हम बना लेते हैं अभी, इक्वल टू 0 लिख देते हैं, जहाँ पे ए का वैल्यू क्या नहीं है, 0 नहीं है, ठीक है। उसके बाद दूसरा हमने क्या लिया बताइए, इसी को अगर हम ऐसा लिखें k into x minus alpha x minus beta equal to 0, alpha और बीटा क्या है, 0 है, और k का वैल्यू क्या नहीं है, 0 नहीं है, तो 0 ये k है मल्टीप्लाइड, ये 0 k बटे के 0 हो जाएगा, तो होगा क्या, x square minus alpha x, अभी हमने सॉल्व भी किया था पीछे, इसको सॉल्व करें तो x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta बराबर 0 बटे के 0 हो जाएगा, ठीक। अब इसको अगर हम देखें, a बाहर ले लें अगर, तो क्या होगा, एक्स स्क्वायर प्लस बी बटे एक्स प्लस सी बटे ए बराबर 0, that is x square minus minus b बटे एक्स प्लस सी बटे ए बराबर 0। इसको अगर दोनों को एक साथ देखें तो ये क्या इम्प्लाई करता है बताइए, एक्स स्क्वायर के साथ क्या कोएफिशिएंट है 1, यहाँ ए हमने 0 बटे ए 0 कर दिया, ठीक है, यहाँ पे भी 1 मल्टीप्लाइड है, ठीक है, यहाँ अल्फा प्लस बीटा मल्टीप्लाइड है, यहाँ माइनस बी बाई ए, तो क्या होगा alpha plus beta is equal to minus b by a। उसी तरह यहाँ अल्फा बीटा है, यहाँ सी बाई ए, तो अल्फा इंटू बीटा क्या होगा सी बटे ए। तो एक थ्योरी तो हमने जान लिया कि sum of zeros quadratic polynomial के लिए क्या होगा, माइनस कोएफिशिएंट ऑफ एक्स बटे कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, ठीक है, और alpha into beta product of zeros ये क्या होगा, कांस्टेंट टर्म बटे coefficient of x square. I think ये बात समझ आई होगी। अब इतना नोट डाउन करें, फिर हम लोग जानेंगे क्यूबिक पॉलिनोमियल के लिए ये सब क्या होता है। चलिए उतार लिए होंगे, अब जानेंगे क्यूबिक पॉलिनोमियल के लिए। तो क्या होगा, क्यूबिक पॉलिनोमियल किस तरह का होता है, a x cube plus b x square plus c x plus d equal to 0, जहाँ पे ए का वैल्यू 0 नहीं है। तो इसको अगर हम ए कॉमन ले लें, यही कर लेते हैं, एक्स क्यूब प्लस बी बटे a x square plus c बटे ए एक्स प्लस डी बटे ए बराबर 0, that is क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब प्लस बी बटे a x square plus c बटे ए प्लस डी बटे ए बराबर 0 बटे ए 0 हो जाएगा। एक तो हमारा इस तरह का आया, दूसरा किस तरह का आएगा, दूसरा हमको लेना है k into x minus alpha x minus beta x minus gamma बराबर 0। ऐसा क्यों लेते हैं, अल्फा पुट करेंगे तो 0 आ जाएगा, बीटा पुट करेंगे तो 0 आएगा, गामा पुट करेंगे तो 0 आ जाएगा, समझ रहे हैं आप। और के को वैल्यू 0 नहीं है तो क्या होगा, के को उस पार कर देते हैं, 0 बटे के 0 हो जाएगा। और ये तो मल्टीप्लाई करके हम लोगों ने देखा x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta, इस पूरे को मल्टीप्लाई करना है किससे, एक्स माइनस गामा से। तो बताइए एक्स स्क्वायर किससे मल्टीप्लाई होगा, एक्स माइनस गामा से, minus alpha plus beta into x, ये किससे मल्टीप्लाई होगा, एक्स माइनस गामा से, प्लस अल्फा बीटा किससे मल्टीप्लाई होगा, एक्स माइनस गामा से, ठीक है। ये होगा x cube minus x square gamma, ठीक है, minus alpha plus beta into x square minus x gamma plus alpha beta x minus alpha beta gamma बराबर 0। तो इसको अगर सॉल्व करें आगे फिर फर्दर, एक्स क्यूब माइनस यहाँ गामा है, देखिए alpha plus beta alpha x square लिख ही देता हूँ, x square gamma minus x square alpha minus x square beta, इसका मल्टीप्लाई हो गया माइनस माइनस प्लस ये पूरा मैंने कर दिया यहाँ पे, माइनस माइनस प्लस क्या होगा x। अगर आपको समझने में परेशानी हो रही है तो इसको और एक स्टेप कर देते हैं, ठीक है। एक स्टेप क्या हो जाएगा, alpha plus beta into x square minus minus plus alpha plus beta into x gamma plus alpha beta x minus alpha beta gamma बराबर 0। इतना नोट डाउन करें, बस सिंप्लीफाई कर रहे हैं, ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ये तो आप समझ रहे हैं, पूरा उतारिए, ये मैं छोड़ दे रहा हूँ बस, ठीक है। चलिए, अगर नहीं उतार पाए तो आप क्या करें, पॉज करके कर लें, ठीक है। अब देखते हैं क्या होगा। इसको अगर लिखें x cube minus x square gamma, x square x square हमने कॉमन ले लिया तो क्या हो जाएगा, अल्फा प्लस बीटा माइनस भी कॉमन ले लेते हैं, अल्फा प्लस बीटा यहाँ क्या आ जाएगा plus gamma into x square, ये तो आ गया यहीं पे। अब क्या होगा, alpha gamma x plus alpha gamma x plus alpha beta, sorry alpha gamma x हो गया, beta gamma x plus beta gamma x plus alpha beta x minus alpha beta gamma बराबर 0। इसको देखेंगे तो ये होगा x cube minus alpha plus beta plus gamma into x square plus alpha beta x multiplied है, बीटा गामा एक्स मल्टीप्लाइड है, plus alpha gamma x multiplied into x minus alpha beta gamma बराबर 0। तो हमारे पास और एक स्टैंडर्ड इक्वेशन आ गया। इस पे हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं जिससे आपको परेशानी ना हो, ठीक। अब अगर इस दोनों को देखें, ये वाला और ये वाला, ये दोनों क्या इम्प्लाई करेगा, ये दोनों इम्प्लाई करेगा एक्स क्यूब के साथ 1 मल्टीप्लाइड, एक्स क्यूब के साथ 1 मल्टीप्लाइड है, तो इसका जो सम ऑफ जीरोज हैं alpha plus beta plus gamma, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो क्या हो जाएगा बराबर माइनस बी बाई ए, एक हमारे पास आ गया, ठीक है। अब यहाँ देखिए alpha beta beta gamma gamma alpha, दो दो जीरोज का प्रोडक्ट करके फिर सम कर रहे हैं, that is alpha beta beta gamma gamma alpha, यहाँ पे भी प्लस है यहाँ पे भी प्लस है, तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर के साथ बी बाई मल्टीप्लाइड है, यहाँ एक्स स्क्वायर के साथ, ओ सॉरी ये तो हो गया, यहाँ मेरा एक्स छूट गया है, सी बाई ए मल्टीप्लाइड है तो इक्वल टू क्या होगा सी बटे ए। दूसरा रिजल्ट मिल गया। तीसरा यहाँ अल्फा बीटा गामा माइनस में, यहाँ डी बटे ए प्लस में, तो क्या हो जाएगा alpha beta gamma is equal to minus d by a, ठीक है। वो था हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और ये क्या है हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो पूरी थ्योरी यहाँ पे मैंने बता दिया, फिर अलग से थ्योरी भी करा देंगे ज़रूरत पड़ेगी तो। पहले तो उतार लें।
चलिए उतार लिए होंगे। अब हमारे पास जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन के हिसाब से देखें, one of the zeros of the cubic polynomial, तो हमने अल्फा को क्या ले लिया, जीरो। अल्फा अगर जीरो ले तो देखें जीरो इंटू बीटा क्या हो जाएगा, जीरो पहला वाला, plus beta into gamma plus gamma into alpha, फिर ये भी zero, is equal to c by a, यहाँ पे सी सी ही है और ए ए ही है, तो क्या हो जाएगा beta gamma is equal to c बटे ए। तो बहुत ईजी है, ऑप्शन बी is correct. उतार लें। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 हो गया और पूरी लंबी चौड़ी एक थ्योरी हो गई। तो हमने जाना क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और क्यूबिक पॉलिनोमियल के जीरोस की कहानी, सम ऑफ जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस की कहानी। क्वाड्रेटिक में दो ही जीरोस हैं, इसलिए एक बार ऐड होगा एक बार सब्ट्रैक्ट होगा, सॉरी एक बार ऐड होगा एक मल्टीप्लाई होगा। और क्यूबिक में तीन है तो एक बार ऐड होगा एक बार मल्टीप्लाई होगा, एक बार दो दो करके प्रोडक्ट करके फिर ऐड होगा। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। 6 ये क्या कह रहा है, if one of the zeros of cubic polynomial, if one of the zeros of cubic polynomial x cube plus ax square plus bx plus c is minus 1, then the product of other two zeros is option है b minus a plus 1, option B है b minus a minus 1, option C है a minus b plus 1, option D है a minus b minus 1। चलिए अब क्या होगा बताइए, इसको सॉल्व करें अगर तो हमारा जो पॉलिनोमियल है वो कुछ यूँ है, x cube plus a x square plus b x plus c। देखिए एक्स क्यूब के साथ जो प्रोडक्ट है, जो कोएफिशिएंट है वो 1 है, और जहाँ बी था वहाँ ए है, जहाँ सी था वहाँ बी है, जहाँ डी था वहाँ सी है। पीछे वाला देख लें जाके। और एक जीरोज -1 लिया, that is p of -1 0 है, तो यहाँ -1 पुट करेंगे एक्स के वैल्यू में। इसको अगर सॉल्व करें तो ये क्या हो जाएगा, -1 minus a, sorry plus a हो जाएगा, -1 का स्क्वायर प्लस 1 हो जाएगा, minus b plus c equal to 0, that is c is equal to b उस पार जाएगा तो क्या होगा प्लस बी, और प्लस उस पर जाएगा तो माइनस है, माइनस उस पर जाएगा प्लस 1, तो सी इतना आया। हमें क्या चाहिए, प्रोडक्ट ऑफ क्या बोले अल्फा बीटा गामा क्या होता है, अभी हम लोगों ने जाना, constant term divided by coefficient of x cube, और निगेटिव में था क्यूबिक के लिए देख लीजिएगा, माइनस कांस्टेंट टर्म लिखना है पूरा बटे कोएफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब। वहाँ पे मैंने माइनस डी बटे ए लिखा था, लेकिन वहाँ पे देखना है कि डी क्या था, कांस्टेंट टर्म पीछे माइनस था, और ए क्या था, कोएफिशिएंट ऑफ एक्स क्यूब। और अल्फा बीटा गामा में अल्फा क्या है, -1, बीटा गामा एक जीरो तो -1 है ना, किसी को पुट कर दिया, is equal to minus constant term कितना है, माइनस सी होगा बटे 1, that is beta gamma आया यहाँ से सी, और सी क्या है, b minus a plus 1, that is option A is correct. उतार लें, चलिए उतार लिए होंगे। अब क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है, the zeros of quadratic polynomial, the zeros of quadratic polynomial x square plus 99x plus 127 are number A both positive, B both negative, option C one positive and one negative, option D both equal. तो देखते हैं क्या होगा। अब इस पे अगर देखें कि x square plus 99x plus 127, तो हमें पता है कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल पूरी थ्योरी बता सकते हैं, या इस ये जो क्वेश्चन है इस क्वेश्चन का बस अगर सॉल्यूशन बताएं तो हम लोगों ने क्या जाना है कि alpha plus beta is equal to minus b by a होता है, alpha into beta c by a होता है। और यहाँ पे आप देखें अगर तो ए कितना है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट 1, बी कितना है, एक्स का कोएफिशिएंट 99, सी कितना है, कांस्टेंट टर्म 127। तो अगर हम बात करें अल्फा प्लस बीटा की तो minus b by a, that is b क्या है बताइए, बी है पॉजिटिव बटे ए क्या है बताइए, वो भी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव बाई पॉजिटिव पॉजिटिव, ये तो निगेटिव आया, that is alpha plus beta जो आएगा वो निगेटिव आएगा। ये निगेटिव कैसे आएगा, दोनों निगेटिव होगा या कोई एक निगेटिव होगा, ठीक, तभी तो उसका सम क्या आएगा, निगेटिव आएगा। और हम बात करें अगर इसकी अल्फ़ा इंटू बीटा, तो alpha into beta c by a है, तो सी बाई ए जो होगा वो क्या होगा, सी बटे ए, सी है पॉजिटिव बटे पॉजिटिव, क्या आएगा बताइए, ये आएगा positive. That is alpha into beta positive होगा, अल्फ़ा इंटू बीटा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ये कैसे, दोनों को या तो निगेटिव होना पड़ेगा या दोनों को पॉजिटिव होना पड़ेगा, ठीक है। तो अल्फ़ा बीटा, इसको पॉजिटिव होने के लिए अल्फ़ा बीटा दोनों को क्या होना पड़ेगा, निगेटिव। तो दोनों निगेटिव होगा या दोनों पॉजिटिव होगा, ठीक। अब सोचिए, बहुत ही अच्छी बात हो गई, अल्फ़ा प्लस बीटा क्या आ रहा है, निगेटिव, और अल्फ़ा इंटू बीटा क्या होगा, पॉजिटिव। तो अल्फ़ा इंटू बीटा पॉजिटिव कब होगा, जब या तो दोनों पॉजिटिव होगा या दोनों निगेटिव होगा। लेकिन अल्फ़ा और बीटा को जोड़ के निगेटिव लाना है, तो अल्फ़ा और बीटा को जोड़ के निगेटिव लाने के लिए दोनों को निगेटिव होना पड़ेगा, या तो एक को पॉजिटिव दूसरे को निगेटिव। एक अगर पॉजिटिव दूसरा निगेटिव हो जाता है तो अल्फ़ा और बीटा का जो प्रोडक्ट है वो तो निगेटिव हो जाएगा, बट ये निगेटिव हो नहीं सकता। बात समझ आ रही है। अल्फ़ा बीटा जोड़ के निगेटिव लाना है, इसका मतलब अल्फ़ा और बीटा दोनों निगेटिव होगा, तो दोनों निगेटिव होने के निगेटिव निगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। इन दोनों के साथ अगर हम क्या करें, दोनों को एक साथ समझने की कोशिश करें, तो अल्फ़ा भी निगेटिव होगा और बीटा भी निगेटिव होगा। निगेटिव इंटू निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, और निगेटिव निगेटिव ऐड करेंगे तो निगेटिव से निगेटिव में आंसर आएगा। अगर एक पॉजिटिव एक निगेटिव होता तो ये निगेटिव हो सकता था, लेकिन निगेटिव इंटू पॉजिटिव क्या हो जाता, निगेटिव, क्योंकि यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं करता। हो सकता है कि आपको ये डिफिकल्ट लगे, मैं आपको पूरी थ्योरी बता दे रहा हूँ, ठीक है। उसमें क्या बोला है, बोथ निगेटिव, आंसर तो यही होगा, बोथ निगेटिव, ऑप्शन बी, ठीक है। अब इसको मैं थ्योरी, ये तो अगर समझ नहीं आया इस तरीके से तो आप पूरी थ्योरी समझें। पूरी थ्योरी क्या कह रही है कि अगर मैं लिखूं a x square plus b x plus c बराबर 0, ठीक है, अल्फ़ा और बीटा का जोड़ क्या होगा, माइनस बी बटे ए। अब आप देखें, अगर हम अल्फ़ा और बीटा दोनों निगेटिव ले लें, अल्फ़ा भी निगेटिव और बीटा भी निगेटिव, हम इसी स्पेशल केस को पढ़ रहे हैं अभी, इसी स्पेशल केस को पढ़ेंगे अगर, तो क्या होगा बताइए। अल्फ़ा और बीटा को जोड़ेंगे अगर, तो अल्फ़ा और बीटा दोनों निगेटिव, तो अल्फ़ा और बीटा जोड़ेंगे तो ये क्या आएगा, निगेटिव। ये निगेटिव आने का मतलब माइनस बी बटे ए तो उसके बराबर है ना, तो ये भी क्या आएगा, निगेटिव। ये निगेटिव मतलब ये वाला को क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव, ये होगा आपका पॉजिटिव। ये पॉजिटिव होने का मतलब ये है कि ए बी सी यहाँ अगर हम लिख दें, ठीक है, तो अगर बी पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव बटे पॉजिटिव पॉजिटिव। अगर बी निगेटिव है, अगर बी निगेटिव है तो ये को भी निगेटिव होना, निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव। उसी तरह alpha into beta negative into negative positive आ जाएगा, तो ये क्या बता रहा है बताइए, c बटे ए को क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव। और c बटे ए पॉजिटिव होने के लिए ए अगर पॉजिटिव है तो c को भी पॉजिटिव होना पड़ेगा, ए अगर निगेटिव है तो c को भी निगेटिव होना पड़ेगा। इसका मतलब तीनों जो हमारे टर्म्स हैं वो या तो पॉजिटिव होना पड़ेगा या तीनों को निगेटिव होना पड़ेगा। यहाँ तीनों पॉजिटिव है तो बोथ निगेटिव आंसर होगा, बोथ पॉजिटिव नहीं होगा। उस पर बोथ पॉजिटिव पे भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन आपको ये कहानी समझ आ जानी चाहिए, ठीक है। बोथ इक्वल की भी कहानी सीखेंगे, लेकिन ये बात आपको समझ अगर आ गई तो कॉपी कर लें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7, ये आपका बोथ पॉजिटिव लेके भी आप कर सकते हैं। देखिए बोथ पॉजिटिव में अगर हम जानने की कोशिश करें, बोथ पॉजिटिव, ठीक है, दोनों अगर पॉजिटिव हो जाए तो अल्फा और बीटा का जोड़ क्या आएगा, पॉजिटिव, तो माइनस बी बटे ए क्या आएगा, पॉजिटिव, ये क्या होगा, निगेटिव। बी बटे ए अगर निगेटिव होगा तो आप देखें ए अगर पॉजिटिव है तो बी को निगेटिव होना पड़ेगा, ए अगर निगेटिव है तो बी को पॉजिटिव होना पड़ेगा, ठीक है। और अगर दोनों पॉजिटिव है तो क्या अल्फा इंटू बीटा तो पॉजिटिव ही होगा, तो सी बटे ए पॉजिटिव, तो ए अगर पॉजिटिव है तो सी को भी पॉजिटिव होना पड़ेगा, ए निगेटिव है तो सी को भी निगेटिव होना पड़ेगा। तो plus minus plus minus plus minus, ऐसा तो है नहीं यहाँ पे। तो हमने दो बातें सीख लिया, बोथ पॉजिटिव वाला केस और बोथ निगेटिव वाला केस। और भी केसेस होंगे तो वो हम लोग धीरे धीरे जानते रहेंगे। उतार लें इतना। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ रवाना होते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 8 कह रहा है कि the zeros of the quadratic polynomial, the zeros of the quadratic polynomial x square plus k x plus k, k का वैल्यू क्या नहीं है, जीरो नहीं है। Option A can't both be positive, B can't both be negative, C are always unequal, option D are always equal. तो देखते हैं, k का वैल्यू जीरो नहीं है, कोई बात नहीं है, तो x square plus k x plus k, ठीक है। अब यहाँ पे a1 है और b k है और c k है। अल्फा और बीटा को जोड़ें अगर, ऐसे तो समझ आ गया कि ये अगर पॉजिटिव है और k भी पॉजिटिव है तो पॉजिटिव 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 होगा, तो कांट बोथ भी निगेटिव, ये कहना तो गलत है क्योंकि निगेटिव हो सकता है, ठीक है। अल्फा और बीटा जोड़ के कितना आया बताइए, माइनस बी बटे ए that is minus के बटे 1 या माइनस के, और अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, c by a that is ये हो जाएगा c by a that is k by 1 k। तो इससे पता चला अल्फा और बीटा जोड़ के नेगेटिव आएगा और अल्फा और बीटा का जो प्रोडक्ट है वो पॉजिटिव आएगा। ये कैसे होगा बताइए, उतार लेना। तो इसको अगर पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ समझने की कोशिश करें, मानते हैं कि के क्या है, पॉजिटिव है। के अगर पॉजिटिव है तो अल्फा और बीटा क्या होगा बताइए, ये नेगेटिव होगा, जो पॉजिटिव नहीं नेगेटिव होगा, अल्फा प्लस बीटा नेगेटिव होगा, ठीक है। तो और अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, अल्फा इंटू बीटा, के पॉजिटिव है तो के पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव आएगा। तो अल्फा प्लस बीटा नेगेटिव और अल्फा इंटू बीटा पॉजिटिव, ये कब पॉसिबल है, दोनों नेगेटिव। ये इंप्लाई करता है कि अल्फा बीटा दोनों क्या हो, बोथ नेगेटिव। क्यों? क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव ऐड करने से नेगेटिव आएगा, नेगेटिव मल्टीप्लाई करने से क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। ये तो क्लियर हो गया। तो ये हमारा गलत बात हो गई। के अगर हम क्या करें, नेगेटिव हो, के नेगेटिव हो तो अल्फा प्लस बीटा क्या आएगा, पॉजिटिव, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, और अल्फा इंटू बीटा क्या आएगा, के नेगेटिव है अगर तो नेगेटिव आएगा, के नेगेटिव। तो ये कब पॉसिबल है, दोनों का जोड़ पॉजिटिव हो, दोनों का जोड़ पॉजिटिव हो और दोनों का प्रोडक्ट नेगेटिव हो, तो प्रोडक्ट नेगेटिव होने के लिए अल्फा और बीटा एक को पॉजिटिव होना पड़ेगा और एक को नेगेटिव होना पड़ेगा, और जोड़ के पॉजिटिव आने के लिए जो प्लस वाला है वो बड़ा होना पड़ेगा। तो प्लस वाला जो है वो माइनस वाले से क्या होना पड़ेगा, बड़ा होना पड़ेगा, तभी तो ऐड करके पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो कांट बोथ बी पॉजिटिव। तो इससे क्या पता चला कि अल्फा और बीटा इस केस में अगर देखें दोनों नेगेटिव है, इस केस में क्या है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, दोनों क्या नहीं हो सकता, पॉजिटिव नहीं हो सकता। Option A is correct, ठीक है। दोनों क्या नहीं हो सकता, पॉजिटिव नहीं हो सकता, ठीक है। 8 का ए देख लेते हैं चेक करके, आप तक तक उतारें। अगर टफ लग रहा है तो बताइए, मैं थोड़ा ज़्यादा ही एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, इससे ऐसा न हो कि आपको समझने में प्रॉब्लम हो रहा है। 8 का A can not both be positive, एक अच्छा क्वेश्चन है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 हो गया, क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, if the zeros of quadratic polynomial, if the zeros of the quadratic polynomial ax square plus bx plus c, a का वैल्यू क्या नहीं है, जीरो नहीं है, are equal, then option A, C and A have opposite signs, Option B, C and B have opposite signs. Option C, C and A have same sign. Option D, C and B have same sign. चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करें। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अब दोनों के जीरो सेम है, that is a x square plus b x plus c बराबर 0। अल्फा और बीटा क्या है, सेम है, इसको हमने क्या मान लिया, अल्फा और बीटा सेम है, इसको क्या मान लिया, क्या मान लिया, क्या मान लिया आप बताइए, इसको हम के ही मान लेते हैं, ठीक है, दोनों बराबर है। तो अल्फा और बीटा का जोड़ क्या होता है, minus b by a. Alpha beta क्या हो जाएगा, 2k बराबर माइनस बी बाई ए, ठीक है। और अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा, c by a, that is alpha into beta c by a, alpha into beta then k into k, k square हो जाएगा सी बाई ए, ठीक है। के यहाँ क्या होगा, के इसको अगर हम सॉल्व करें तो माइनस बी बाई 2a, तो ये होगा माइनस बी ओवर 2a का होल स्क्वायर बटे सी बराबर सी बटे, तो बी स्क्वायर बटे 4a square सी बटे ए, ए ए कैंसिल, तो इससे क्या रिजल्ट निकल के आया, b square is equal to 4ac। तो बी स्क्वायर अगर 4ac हुआ तो इससे क्या पता चला कि बी स्क्वायर, बी निगेटिव हो या पॉजिटिव हो, बी निगेटिव और पॉजिटिव, ठीक है, कुछ भी हो, बी स्क्वायर बराबर क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा ना। तो बी स्क्वायर पॉजिटिव का मतलब 4ac is always positive. तो 4ac को पॉजिटिव होने के लिए या तो AC दोनों को निगेटिव होना पड़ेगा, निगेटिव निगेटिव, या दोनों को क्या होना पड़ेगा, पॉजिटिव पॉजिटिव। बात समझ आ रही है। तो A and C को सेम साइन का होना जरूरी है, तभी A और C का प्रोडक्ट क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। That is option C is correct. Done. बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, मैं भी इतनी उम्मीद नहीं किया था। क्वेश्चन नंबर 9 हो गया, अच्छे से करें इसको। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 और 11 फिर हमारा समाप्त हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है, If one of the zeros of quadratic polynomial, if one of the zeros of quadratic polynomial of the form ax square x square plus ax plus b is the negative of the other, then it has no linear term, has no Linear term and the constant term is negative, and constant term is negative. Option B has no linear term and the constant term is positive. Option C can have linear term and the constant term is negative. Can have a linear term and the constant term is positive. ठीक है, तो ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि if one of the zeros of the quadratic polynomial is of the form क्या है, x square plus a x plus b, तो यहाँ पे a1 है, b a है, c b है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो एक अल्फा होगा, अल्फा को अगर k मान लें तो बीटा क्या मानना पड़ेगा, माइनस के, क्यों? क्योंकि एक दूसरे का निगेटिव है, that is alpha और बीटा बराबर क्या होगा, जीरो जोड़ के, ठीक है, अल्फा और बीटा जोड़ के जीरो मतलब क्या होता है, alpha beta sum of roots minus b बटे that is minus ए बटे 1 बराबर जीरो, that is a बराबर जीरो। तो ये तो लीनियर टर्म है, पावर 1 वाला को लीनियर टर्म कहते हैं, इसको कांस्टेंट टर्म, और ये आपका स्क्वायर टर्म है या क्वाड्रेटिक टर्म है, तो ए बराबर जीरो है, तो has no linear term, linear term possible ही नहीं है, तो सी और डी तो ऐसे ही नहीं होगा, ठीक है। अब आते हैं अल्फा इंटू बीटा में। अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा क्या हो जाएगा यहाँ पे, k into minus k, that is alpha into beta होगा माइनस के स्क्वायर। तो alpha into beta minus k square होगा, that is alpha और बीटा का जो प्रोडक्ट होगा, के स्क्वायर तो पॉजिटिव होगा, k square is always positive, तो के स्क्वायर के साथ अगर निगेटिव मल्टीप्लाई करते तो हमेशा क्या होगा, निगेटिव, तो के स्क्वायर हमेशा निगेटिव होगा, ठीक है, मतलब अल्फा इंटू बीटा हमेशा निगेटिव होगा, तो इससे पता चला अल्फा बीटा हमेशा निगेटिव होगा। और अल्फा बीटा क्या होता है बताइए, अल्फा बीटा होता है कांस्टेंट टर्म बटे 1, तो क्या होगा बी, और अल्फा बीटा क्या है निगेटिव, तो बी भी क्या होगा negative, that is has no linear term and constant term is negative. Option A is correct. उतार लें। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 में ग्राफ समझना पड़ेगा। 11 को अच्छे से कर देते हैं, फिर हमारा आज की जो कहानी है वो क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है, which of the following is not the graph of quadratic polynomial, not of quadratic polynomial, ठीक है। ऑप्शन ए कुछ ऐसा है, ऑप्शन बी कुछ ऐसा है, ऑप्शन सी कुछ ऐसा है, ऑप्शन डी। मैं बस आपको अभी ये बता दूंगा कि इसका जो ग्राफ है वो किस पैटर्न का होता है। तो एक बस मैं ऐसा लूँ, जैसे आप जानते हैं क्वाड्रेटिक में a x square plus b x plus c, हम क्या करते हैं बी एक्स प्लस सी वाला हटा के एकदम बी और सी जीरो भी हो सकता है, बस मैंने एक्स स्क्वायर लिया, ठीक है, और 1 मल्टीप्लाइड है, और एक्स स्क्वायर को हमने क्या है वाई बराबर एक्स स्क्वायर, बी और सी जीरो हो सकता है, बस इसका जो कोएफिशिएंट है जीरो नहीं हो जाए, 1 लिया हम, सिंपल हो गया, वाई बराबर एक्स स्क्वायर, ये जो है इसको हम वाई ले लिए, इसको क्या ले लिए एक्स। तो अगर हम इसको बनाएं इसका ग्राफ, तो आप देखें एक्स है वाई है, 0 में 0, 1 में 1, -1 में 1, 2 में 4 और -2 में भी क्या होगा 4। इसका ग्राफ अगर बनाएंगे तो ये होगा y और ये क्या होगा x, 0 x 0 तो y 0 यहीं पे, x 1 y 1 यहाँ पे, x -1 और y 1 ऊपर ही यहीं पे होगा, x 2 y 4 कहीं पे ऊपर जाएगा, x -2 और y 4 यहीं पे कहीं जाएगा। तो ग्राफ कुछ ऐसा आएगा। तो इस किस्म का जो भी ग्राफ होगा, अगर ये बात नहीं समझ आई तो हमको अलग से समझाना पड़ेगा। इस किस्म का जो भी ग्राफ होगा वो क्वाड्रेटिक होगा। ये हो, इसका मतलब नो सॉल्यूशन समझेंगे बाद में, इसमें 1 सॉल्यूशन, इसमें 2 सॉल्यूशंस और उसमें वो तो आपका क्या है, ऐसा हो या ऐसा हो। ये अगर माइनस लगा दें तो ऐसा हो जाएगा ग्राफ। तो ग्राफ नीचे की भी तरफ जा सकता है, उसका मुंह ऊपर की भी तरफ जा सकता है, लेकिन इस तरह का होगा, ठीक है, ऐसा आपने देखा होगा LIC का साइन उस तरह का कुछ, लेकिन ये दूसरा कुछ ग्राफ, तो ये नहीं हो सकता। क्वाड्रेटिक है ये भी क्वाड्रेटिक है, ये भी क्वाड्रेटिक है, वो क्वाड्रेटिक नहीं है। तो ये थी कहानी किसकी, ग्राफ की। I think कि इस चैप्टर में, इस एक्सरसाइज में जितने सारे वो हैं कॉन्सेप्ट हैं, लगभग सारे के सारे क्या हो गए, टच हो गए। अब आगे जितने सारे हमारे एक्सरसाइजेज बचे उसमें और भी कुछ कॉन्सेप्ट्स अगर आएंगे तो उस पर ज़रूर डिस्कस होगा। तो हमने क्या सीखा इस वीडियो लेक्चर में, इस पर हमने कुछ Theory जाना polynomials का, और उसके साथ एक्सरसाइज 1.1 जो एग्जाम्पलर का है उसको हमने कंप्लीट डिटेल्ड सॉल्यूशन उसका करा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.